सो हे दोस्तों, welcome back to my channel garden and nature lover में। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। तो देखिए, मैंने ये मिट्टी तैयार कर लिया है और आज हम बात करेंगे Sansevieria के बारे में। Sansevieria पूरा all total all about Sansevieria के बारे में बात करेंगे। तो ये देखिए, लास्ट वीडियो में मैंने आपको नहीं बताया था, ये मैं वेलफिन Sansevieria लाई हूँ। इसको मैंने डेढ़ सौ रुपये से लाई हूँ। और आपका आज हम बात कर लेते हैं गमले के भी बारे में। गमले तो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ आपको कहाँ से लेना है। ये देखिए, मैंने फिफ्टी फाइव रुपीज़ करके इसको ख़रीदा है। हालांकि इसका प्रिंट रेट आपका एक सौ तीस रुपये है, आप देख सकते हैं। देखिए, एक सौ तीस रुपये इसका प्रिंट रेट है और इसको मैंने पचपन रुपये में ख़रीदा है। और then ये आपका वन सिक्सटी फाइव का है, ये आपका वन सिक्सटी फाइव का है। ये आपका बारह इंच का गमला है, ये बारह इंच का गमला है आपका। और इसको मैंने सिक्सटी फाइव रुपीज़ में ख़रीदा है। इसको मैंने सिक्सटी फाइव, आज बहुत ज़्यादा गर्मी है दोस्तों।
सो, आप कभी भी प्लांट्स को ग्रो करते हैं पॉट के नीचे छोटे छोटे स्टोन या फिर सैंड का यूज़ किया कीजिए। मैं यहाँ पे सैंड का यूज़ कर रही हूँ। हालांकि स्टोन यूज़ करने से वो बहुत जल्दी पानी देते देते ना मिक्स हो जाता है और फिर वो ब्लॉक ही हो जाता है। तो मैं इस तरीके से डैप डैप करके पौधे को निकाल लूँगी, बट ये टूट गया। कोई बात नहीं, ये ग्रो हो जाएगा। Sansevieria ऐसे तो कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, तो कोई इशू नहीं है, यही ग्रो हो जाएगा। लास्ट टाइम क्या है, मैं सॉइल मिक्सचर बनाई थी, उसमें मैंने ऑर्गेनिक मटेरियल बहुत कम मिलाया था, ना कि बराबर मिलाया था। आप जब भी सॉइल मिक्सचर बनाते हैं, वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट, गोबर खाद, राइस खस, फिर आपका बहुत सारे मटेरियल होते हैं, आप इसको मिक्स करके सॉइल को लाइट वेट बनाया कीजिए और थोड़ा हो सके तो सैंड मिला लीजिए। मैं मोस्टली सैंड मिला लेती हूँ, इससे क्या होता है आसानी से ग्रो हो जाते हैं। उनको जितना फूड मटेरियल चाहिए वो आसानी से मिल जाता है और ग्रो भी अच्छे तरीके से हो जाता है। तो अब बात कर लेते हैं हम कि Sansevieria को आपको इंडोर रखना चाहिए या आउटडोर रखना चाहिए। Sansevieria इंडोर आउटडोर दोनों जगह प्लेस कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल प्लांट है। छोटे डॉर्फ में भी अवेलेबल हो जाते हैं, लंबे वाले भी अवेलेबल हो जाते हैं। तो आप यहाँ इसको आप बाहर पे भी रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा धूप में इसको मत रखिए तो ही सही है, क्योंकि ज़्यादा धूप में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, इसके कलर बहुत जल्दी जाने लगते हैं, डार्क ग्रीन या येलो नहीं रहती है। हालांकि इसकी बहुत सारी वैरायटी है। ग्रीन वाले आप बाहर पे भी रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन मोस्टली इसको आप सेमी शेड में रखा कीजिए, जिससे प्लांट बहुत ज़्यादा अच्छा हेल्दी रहता है। ये सेमी शेड लवर होते हैं और इंडोर तो आप रखते ही है। ये घर में आप डेकोर के लिए रख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मोस्टली लोग प्लांट्स लेते हैं बट उनको ये नहीं पता होता है कि ये ऑक्सीजन प्यूरीफाई भी होता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सटेंशन से ये अप्रूवल किया गया है कि ये ऑक्सीजन प्यूरीफाई प्लांट है। ये बहुत अच्छा सोर्स है, ग्रेट सोर्स है ऑक्सीजन प्यूरिफाई के लिए। एक ऐसा प्लांट है जितने भी आपके, हालांकि ये सेकुलेंट प्लांट्स है, बट जितने भी सेकुलेंट प्लांट्स है सबसे ज़्यादा ये एयर को प्यूरिफाई करने में ज़्यादा यूज़ आते हैं। दूसरा चीज़ दोस्तों कि दिन ब दिन इतने पोल्यूशन बढ़ रहे हैं, प्लांट्स कट हो रही है, तो ऑक्सीजन प्यूरिफाई तो छोड़ ही दीजिए, ढंग के ऑक्सीजन कुछ दिन बाद मिलना बंद हो जाएगा। फिर इसको देखा गया कि आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसको कम करता है, रिड्यूस करता है। आपके बेडरूम को ऑक्सीजन प्यूरिफाई करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, अच्छी भूमिका निभाता है। तो आप इसको रूम में रखिए, क्योंकि यहाँ पे भी ये चीज़ भी देखा गया है जो स्मोकिंग करते हैं उस चीज़ को भी, जहाँ पे स्मोकिंग होती है अगर उस जगह पे sansevieria के प्लांट को रखा जाए तो वहाँ का ऑक्सीजन भी प्योरीफाई होता है, ये भी देखा गया है। तो ये बहुत अच्छा एक ऑक्सीजन प्यूरीफाई प्लांट है, आप इसको घर में लगा सकते हैं, डेकोरेशन के लिए भी लगा सकते हैं। फिर ये भी देखा गया है कि नाइट में ऑक्सीजन क्या होता है बेडरूम में बहुत कम होने लगती है, घर के अंदर रात को ऑक्सीजन बहुत कम होने लगती है। क्यों? क्योंकि हमारे डोर है, विंडोज़ है, वो बंद रहती है, पंखा बस चलते रहती है रूम के अंदर, जिससे क्या होता है कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड ही कलेक्ट होता है, जो हम छोड़ते वही ना रूम में रहेगा। तो ये एक प्लांट है कि ऑक्सीजन को पूरा बेडरूम में प्यूरिफाई करता है। सो दोस्तों, अगर आप प्लांट लगाते हैं, लगाने के बाद तुरंत आप भर भर के पानी मत डालिए, इस तरीके से पानी का स्प्रे कीजिए, जिससे क्या होता है रूट डिस्टर्ब नहीं होगा और इनको जितनी पानी चाहिए उतना अवेलेबल होगा। हालांकि देखा जाए तो पानी को आप स्प्रे से ही इंडोर प्लांट में डाला कीजिए तो ही बेस्ट रहता है। सो हे दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।